मेरे प्रिय भाई और बहनों, आप सबको प्रभु यीशु मसीह के पवित्र और मधुर नाम में जय मसीह की। मैं हम परमेश्वर पिता को धन्यवाद देते हैं कि प्रभु ने हमें पूरे दिन संभाला और हमारी सहायता की और हमारी मदद की। <clears throat> महामारी से ना डरें, प्रभु यीशु मसीह आपके साथ हैं। हम जब जो प्रभु पर विश्वास करते हैं और वो प्रभु पर भरोसा करते हैं, विश्वास करते हैं संपूर्ण रीति से, आज संसार शारीरिक चंगाई के लिए निरंतर शारीरिक चंगाई के लिए प्रार्थना, प्राणों की चंगाई के लिए प्रार्थना, आज आत्मा की चंगाई के लिए कम लोग प्रार्थना कर रहे हैं। आत्मा को बचाने के लिए लोग कम जीवन जी रहे हैं। ये जो समय है, ये जो कठिन परिस्थिति का समय है, और वो परमेश्वर हम सबको संभालने वाला और हम सबकी रक्षा करने वाला परमेश्वर है। वो <clears throat> हम सबको संभालने वाला, हम सबकी रक्षा करने वाला वो परमेश्वर है। तो हमें परमेश्वर पर पूर्ण रूप से भरोसा करना है और विश्वास करना है। आइए हम अपने सरों को झुकाएं और प्रार्थना करें। बिल्कुल न डरें, सिर्फ प्रार्थना करें प्रभु से। प्रभु आपको हर एक को संभालने वाला, हर एक की सहायता करने वाला परमेश्वर है। आइए हम अपने प्राण, अपने शरीर को और अपनी आत्मा को परमेश्वर के हाथों में सौंपें। अद्भुत युक्ति करने वाले पराक्रमी परमेश्वर, शांति के राजकुमार, सनातन काल के परमेश्वर, हम आपको धन्यवाद करते हैं आज के इस दिन के लिए परमेश्वर की जो आपने हमें दिया है कि हम आपके पवित्र नाम की स्तुति कर सके और आपके पवित्र नाम की महिमा कर सके। प्रभु, आपने हमें पूरे दिन संभाल के रखा, हमारी सहायता की प्रभु। सब प्रकार के खतरों से, सब प्रकार के दुर्घटनाओं से, सब प्रकार की महामारी से आपने बचाया है प्रभु, इसके लिए हम आपको तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। प्रभु, आप पवित्र हैं, आप सर्वशक्तिमान परमेश्वर हैं।
प्रभु, हम ना डरेंगे ना भयभीत होंगे। प्रभु, जितने लोग आज मेरे साथ इस प्रार्थना में हैं, हाँ प्रभु, यदि किसी के अंदर किसी प्रकार का कोई डर, भय का आत्मा है, आज पिता मैं प्रार्थना करता हूं कि उनके अंदर से वो डर और भय का आत्मा दूर हो जाए, क्योंकि प्रभु आप ही हैं सब प्रकार की विपत्ति से और सत्यानाश से होने से बचाते हैं, और कोई नहीं। प्रभु जीवित परमेश्वर, आपका तहे दिल से धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। हालेलुया। महान परमेश्वर, आपने हमें संभाला है, आगे आप हमें संभालेंगे और आप सहायता करेंगे। इसके लिए जीवित परमेश्वर मैं आपको धन्यवाद करता हूं। धन्यवाद यीशु। जितने भी लोग प्रभु प्रार्थना में जुड़े वो आशीषित हों आज वचन के द्वारा, इस प्रार्थना के द्वारा। मैं विश्वास करता हूं प्रभु यीशु धन्यवाद हो। महान परमेश्वर, आप प्रार्थना को सुनने वाले और आशीष को देने वाले हैं। हम प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना मांगते हैं, आमीन, आमीन। जीसस, हालेलुया, हालेलुया। मेरे प्रियो, आप सबको प्रभु यीशु मसीह के पवित्र नाम में जय मसीह की। मैं परमेश्वर पिता को फिर से धन्यवाद करता हूं। महामारी से ना डरें, प्रभु यीशु मसीह हम सबके साथ हैं। किसके साथ है? हम सबके साथ है। कौन है? प्रभु यीशु मसीह। तो महामारी से बिल्कुल भी ना डरें, बल्कि प्रभु हमारे साथ है। ये बात मेरे प्रियो हमें ध्यान रखना है कि प्रभु मेरे साथ है। मेरे साथ कौन है? प्रभु यीशु मसीह। तो मुझे क्या करना है? डरना नहीं, क्योंकि परमेश्वर ने देखिए हमें डर का नहीं, भय का नहीं, वरन सामर्थ का आत्मा दिया है। कौन सा आत्मा दिया है? सामर्थ का आत्मा, शक्ति का आत्मा दिया है। और वो किसने दिया है हमको? प्रभु यीशु ने। हालेलुया। वो हमें प्रभु यीशु ने दिया है। तो इस महामारी के बीच में पवित्र शास्त्र बाइबल हमको इस प्रकार से कहती है, भजन संहिता 27 अध्याय, भजन संहिता 27 अध्याय, आप बहुत लोगों ने कई बार पढ़ा होगा और बहुत लोगों के चित्त से भी उतर गया होगा, पर मैं आपको याद दिलाना चाहता हूं, ये दाऊद का भजन है और ये दाऊ, ये दाऊद का भजन, ये एक प्रार्थना है। दाऊद इस प्रकार से कहता है, यहोवा परमेश्वर मेरी ज्योति और मेरा उद्धार है, मैं किससे डरूं? यहोवा मेरे जीवन का दृढ़ ठहरा है, मैं किसका भय खाऊं?
आज किसका? महामारी का, बीमारी का, किसका भय? किसी का नहीं ना। आगे लिखा है दूसरे पद में, जब कुकर्मियों ने मुझे सताने और मुझी से बैर रखने रखते थे, मुझे खा डालने के लिए मुझ पर चढ़ाई की, तब बे ही ठोकर खाकर गिर पड़े। चाहे सेना भी मेरे विरुद्ध छावनी डाले तो भी मैं ना डरूंगा। चाहे मेरे विरुद्ध लड़ाई ठन जाए, उस दशा में भी मैं हियाब बांधे निश्चय रहूंगा। क्या है? उस दशा में भी मैं हियाब बांधे निश्चय रहूंगा। महामारी के बीच में अभी तक हमको परमेश्वर ने रखा है। हम परमेश्वर का धन्यवाद करते हैं। हालेलुया। हम परमेश्वर को धन्यवाद करते हैं और हमें परमेश्वर ने डर का नहीं, भय का नहीं, वरन सामर्थ का आत्मा दिया है, है ना, सामर्थ का। इसलिए देखो, हम धीरज धरने वालों को धन्य कहते हैं, है ना। तुमने अय्यूब के धीरज के विषय में तो सुना ही है, और प्रभु की ओर से तो उसका प्रतिफल उसे भी जान लिया है, जिससे प्रभु की अत्यंत करुणा और दया प्रकट होती है। हमें नहीं पता कि यह भविष्यवाणी की तरह है। जिन्होंने सहन किया उन्हें धन्य कहा गया, और हम इस सच्चाई को जानते हैं कि परमेश्वर जो करुणा और दयालु है, हमें सहने और अनुग्रह प्रदान करेगा, ताकि हम दृढ़ बने रहें, किसी भी तीव्र दबाव के खिलाफ पकड़ बनाएं। इस महामारी को सहन करेंगे, क्योंकि हम जानते हैं कि इस जीवन में हम सभी एक पतित दुनिया में रहते हैं, एक पापी दुनिया में रहते हैं, सामान्य समस्याओं का सामना करते हैं, जहां पाप और उसके दुख परिणाम हमारे या प्रभु के लौटने, मरने या प्रभु के लौटने तक क्या है ये साथ होंगे। हम्म? और जब हम में से अधिकांश के लिए जीवन सामान्य रूप से चल रहा था, अब हम एक अलग माहौल को देख रहे हैं। आज संसार में एक अलग माहौल, एक अलग प्रवृत्ति को देख रहे हैं। महामारी से सामना कर रहे हैं। इसमें विश्वासी भी, अविश्वासी भी, बहुत से लोग इस महामारी से क्या कर रहे हैं, इस महामारी, महामारी का सामना कर रहे हैं।
जो हमारे जीवन को किसी ना किसी तरह से प्रभावित कर रहा है और भविष्य में भी अधिक बहुत सारे लोगों को हानि हो रही है, किसी के व्यापार में, किसी के कुछ में हानि हो रही है। पर डर, देखिए दाऊद का भजन हमें स्पष्ट रीति से याद दिलाता है, यहोवा मेरी ज्योति है। कौन है? परमेश्वर मेरी ज्योति है। तो किसी प्रकार का डर और भय नहीं। अब मत्ती रचित सुसमाचार पांच के पैंतालीस में यदि हम देखते हैं, प्रभु यीशु मसीह ने कहा, क्योंकि वह भले और बुरे दोनों पर अपना सूर्य उदय करता है और धर्मी और अधर्मियों दोनों पर मेघ बरसाता है। धर्मी और अधर्मी दोनों पर मेघ बरसाता है। इसलिए परमेश्वर के संतान होने के नाते प्राकृतिक या मानव निर्मित आपदाओं के भयानक परिणाम से किसी व्यक्ति को बाहर नहीं करता या छूट नहीं देता। कारण और प्रभाव के प्राकृतिक नियम इस जीवन में चल रहे हैं, इस जीवन में चल रहे हैं। इब्रानियों नौ के सत्ताईस में वहां पर हम यह भी जानते हैं कि पर मनुष्यों के लिए एक बार मरना और उसके बाद न्याय का होना नियुक्त है। हम केवल यह नहीं जानते कि हम कब और कैसे मरेंगे, इसलिए हमें अनिश्चित आश्चर्यचकित नहीं होना चाहिए जैसे कि मृत्यु कुछ नया है। ना ही इससे डरना चाहिए, ना ही इससे डरना चाहिए। बहुत लोगों को डर लगता है अपनी मृत्यु से, जिसे हम रोक नहीं सकते उसे क्या डरना। हम्म? नहीं रोक सकते तो उसे डरना क्या। वास्तव में हमें पौलुस की तरह हमारा दृष्टिकोण होना चाहिए। पौलुस कहते हैं फिलिप्पियों एक के इक्कीस में, क्योंकि मेरे लिए जीवित रहना मसीह है और मर जाना लाभ है। पौलुस कहते हैं, हम्म, फिलिप्पियों एक के इक्कीस में, क्योंकि मेरे लिए जीवित रहना मसीह और मर जाना लाभ है। हम भी इस दुख, पीड़ा और दुख के जीवन से हमारे संक्रमण के रूप में मृत्यु का स्वागत हो रहा है, ताकि हम हमारे प्रभु और उद्धारकर्ता यीशु की शानदार उपस्थिति में प्रवेश कर सकें। यही कारण है कि पौलुस ने कहा, पहला कुरिन्थियों उसके पंद्रह अध्याय उसके पचपन से छप्पन भी आयत में कहता है, हे मृत्यु तेरी जय कहां रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहां रहा। हमारे प्रभु यीशु मसीह ने मृत्यु को क्या कर दिया? हरा दिया, हरा दिया है?
हालेलुया। वहां पर लिखा है, पढ़िए जरा निकाल कर, पहला कुरिन्थियों उसके पंद्रह अध्याय और उसके पचपन और छप्पन आयत को, दोनों आयत को थोड़ा ऊंची आवाज में पढ़िए। हम्म,
हे मृत्यु, तेरी जय कहाँ रही?
हाँ,
हे मृत्यु, तेरा डंक कहाँ रहा?
हम्म,
मृत्यु का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है।
हालेलुया। आज लोग पाप पर गौर नहीं कर रहे हैं, आज लोग पाप पर गौर नहीं कर रहे हैं। अभी भी, अभी भी आप देखो, सांसों की कालाबाजारी हो रही है, हम्म? मेडिसिन की कालाबाजारी हो रही है, ऑक्सीजन की कालाबाजारी हो रही है। बहुत सारी चीजें हमारे देश में दिक्कतों का सामना हो रहा है, बहुत सारी समस्याएं लोगों को लोगों को सामना करना पड़ रहा है। पर इस महामारी के बीच में परमेश्वर ने हमें सुरक्षित रखा है। हम उस प्रभु का धन्यवाद करते हैं। हम्म? हम उस प्रभु का क्या करते हैं? धन्यवाद करते हैं। यीशु मसीह क्या कहते हैं, देखिए है ना, यहां पर पौलुस क्या बताता है, हे मृत्यु तेरी जय कहां रही, हे मृत्यु तेरा डंक कहां रहा। मृत्यु का डंक पाप है और पाप का बल व्यवस्था है। हम्म? व्यवस्था, इस व्यवस्था से, इस पाप से छुड़ाने के लिए यीशु मसीह आया। आज लोग, आज भी लोग मर रहे हैं, नाश हो रहे हैं, फिर भी लोग मन नहीं फिरा रहे हैं, फिर भी नहीं। अभी भी समय है, अभी भी अवसर है, मन फिराओ, लौटाओ, स्वर्ग का राज निकट है। आज भी प्रभु कह रहा है, आज भी, है ना, सामान्य तौर से विश्वासी का पुनरुत्थान शरीर प्रभु यीशु मसीह के पुनरुत्थान पाए हुए शरीर के समान हो जाएगा। एक ऐसा शरीर जो खाने पीने की क्षमता रखता, वो परमेश्वर जिसने अद्भुत कामों को किया, वो परमेश्वर आज भी करने योग्य है। अय्यूब ने अपनी पत्नी से कहा, तू एक मूढ़ स्त्री सी बातें करती है, क्या हम जो परमेश्वर के साथ हाथ से सुख लेते थे दुख ना लें? इन सब बातों में भी अय्यूब ने अपने मुंह से कोई पाप नहीं किया। याद रख, हमें याद दिलाता है कि अच्छाई और बुराई वास्तव में हम पर आ सकती है। अच्छाई और बुराई हम पर आ सकती है। हम्म? अच्छाई और बुराई हम पर आ सकती है। हम संसार में रहते हैं, हम्म? इसलिए जैसे, जैसा कि मस, किसी ने कहा, इस जीवन में केवल दो ही चीज हैं जिन पर हम पूरी तरह से यकीन कर सकते हैं, मृत्यु कर। इसलिए हमें भी सभी एक दिन मर जाएंगे, हम नहीं जानते कि कैसे और कब। इसलिए याद रखने वाली पहली बात है कि हम अपने मृत्यु के साथ साजे गए हैं।
यह अनुमान लगाया जाता है कि कितनों की मृत्यु हो सकती है, लेकिन हम में से कोई भी किसी भी आकृति के बारे में निश्चय नहीं हो सकता। इसलिए जैसे जैसे हम एक इस कोरोना महामारी के चलते हम वास्तव में कई सवालों को सामना करेंगे और हमारे विश्वास का परीक्षण भी हो सकता है। उदाहरण के लिए क्या होगा कि हमारा एक ऐसा है ना, एक इस जो खतरनाक वायरस, एक खतरनाक वायरस जो लोगों के जीवन को हानि पहुंचा रहा है, एक बच्चा समान, हमें बच्चे के समान बनना होगा। क्या होगा अगर हमारे परिवार में एक से अधिक व्यक्ति प्रभावित हो और ये और अन्य परिस्थितियों में वास्तव हमारे विश्वास का परीक्षण हो सकता है। इस महामारी को हमें हमें प्रभावित करने की अनुमति देने के लिए परमेश्वर से नाराज भी हो रहे हैं बहुत से लोग। बहुत से लोग परमेश्वर महामारी को नहीं मिटा सकते। अरे पाप तो देखो अपने जीवन में, विश्वासियों के लिए सबसे बड़े खतरे में से एक गलत आशा का प्रचार बाइबल की आयतों के संदर्भ में बाहर किया जाता है और लोगों को यह सोचने के लिए बता बनाया जाता है कि क्योंकि वे मसीह हैं, वे वायरस से प्रभावित नहीं होंगे। मैंने मिस्र में फंसे के दौरान चौखट पर खून के छींटे डालने के याद दिए, जिससे कहा गया कि हम इसी तरह से बचे जाएंगे। दूसरों ने आशा के संदेश को बनाने के लिए कोविड के अक्षरों का बहुत ही सूक्ष्मता से उपयोग किया। यह ऐसा है जैसे यह महामारी मसीहों को प्रभावित नहीं करेगी। इस तरह की सोच बहुत खतरनाक है, क्योंकि अगर वायरस मसीहों को प्रभावित करता है और उसमें से कुछ मर जाते हैं, तो जिन लोगों ने झूठी आशाओं पर अपना विश्वास बनाया था वे भी अपना विश्वास खो सकते हैं। कुछ लोग सोच सकते हैं कि परमेश्वर ने उन्हें धोखा दिया है या उनकी प्रार्थनाओं का जवाब देने के लिए शक्तिहीन है, वह उनकी परवाह नहीं करता। ऐसा लोग सोच सकते हैं। इसलिए हमें, हमें अपने विश्वास को बाइबल के छंदों और परिच्छेदों की गलत व्याख्याओं में नहीं डालना चाहिए। आज यही हो रहा है, बहुत से लोग गलत व्याख्याओं, गलत चीजों पर, गलत भविष्यवाणियों पर जा रहे हैं। आप बाइबल को उठाइए, बाइबल को देखिए, उसकी व्याख्या सही समझिए, गलत व्याख्या को मत देखिए। हमें यथार्थवादी होने और गलत तरीके से यह मानने की जरूरत नहीं है। परमेश्वर हमारी प्रार्थनाओं का जवाब हमारे अनुसार देता है।
हालेलुया। तो आइए हम परमेश्वर पर अपना भरोसा रखें और जो भी हो उस पर स्थिर रहें। यह महत्वपूर्ण है कि यह महत्वपूर्ण है कि इस तेज, इस तेजी से फैलती महामारी के सामने परमेश्वर पर भरोसा रखें। लेकिन परमेश्वर पर भरोसा करने का क्या मतलब है? बाइबल इस प्रकार से कहती है हमें, हम्म, नीति वचन तीन के पांच में बाइबल हमसे आग्रह करती है कि तू अपनी समझ का सहारा ना लेना, वरन संपूर्ण मन से यहोवा परमेश्वर पर भरोसा रखना। यहां दो विचार हैं, यहां दो विचार हैं, एक प्रभु पर भरोसा और दो अपनी समझ के आधार पर नहीं। हम्म? प्रभु पर भरोसा और दो अपनी समझ के आधार पर नहीं। इसका मतलब यह है कि अंतिम परीक्षा यह है कि हम चीजों को अपने नजरिए से देखना बंद कर देते हैं और चीजों को उसकी ओर देखते हैं, उसके दृ-, उनके दृष्टिकोण से चीजों को देखने का एक उदाहरण है जो हमने मृत्यु के बारे में पहले कहा था। हम देखते हैं कि परमेश्वर ने इसके बारे में क्या कहा और इसे स्वीकार करते हैं। हमें परमेश्वर पर भरोसा रखने की जरूरत है कि जो कुछ चल रहा है उसका वास्तविकता के प्रति सचेत रहें। ईश्वर पर भरोसा करके हम ईश्वर प्रदत्त आत्मविश्वास के साथ संकट का सामना कर सकते हैं और यह हमारे दिलों में सच्ची शांति लाता है। यह हमारे हृदयों में, दिलों में सच्ची शांति लाता है। अगला, यह एक ऐसा समय है जब हम मसीही प्रेम प्रदर्शित कर सकते हैं। हालेलुया। क्या कर सकते हैं? मसीही प्रेम प्रदर्शित कर सकते हैं। एक गवाही, एक छवि को बना सकते हैं। जब एक महामारी तीसरी शताब्दी में रोम में फैला, फैल गई थी, हमारे अधिकांश मसीह भाइयों ने अत्यंत प्यार और निष्ठा दिखाया, कभी भी खुद को नहीं बख्शा। उन्होंने बीमारों को संभाला, उनकी हर जरूरत को पूरा करने के लिए उनकी, उनकी, उनकी मसीह में सेवा की और इस दुनिया को छोड़कर चले गए। ब्लैक प्लेग के दौरान मार्टिन लूथर की सलाह में परमेश्वर से प्रार्थना करूंगा कि हमारी रक्षा और दया करे। फिर मैं सुव्यवस्थित करूंगा, हवा को शुद्ध करने में मदद करूंगा, हवा का प्रतिबंध करूंगा और इसे ग्रहण करूंगा। मैं उन स्थानों और व्यक्तियों से बचाऊंगा जहां मेरी उपस्थिति आवश्यकता नहीं है, ताकि वे दूषित ना हो।
जहां मेरी उपस्थिति की आवश्यकता नहीं है ताकि वे दूषित ना हो और इस प्रकार विनाशकारी और दूसरों को प्रदर्शित करें। इसलिए मेरी लापरवाही के कारण उनकी मृत्यु हो जाए। नहीं, कोई भी नहीं चाहता, पर आज बहुत से चाहते। यदि ईश्वर मुझे उठाने के बारे में, यदि ईश्वर मुझे उठाने की इच्छा करे तो वह मुझे अवश्य ढूंढेगा और मैंने वही किया जो मुझ, जो उसने मुझसे अपेक्षा की। <clears throat> इसलिए मैं अपनी मृत्यु या दूसरों की मृत्यु के लिए जिम्मेदार नहीं हूं। अगर मेरे पड़ोसी को मेरी जरूरत है तो मैं जगह या व्यक्ति से बचने या भागने की कोशिश नहीं करूंगा, लेकिन जैसे कि ऊपर अभी जो मार्टिन लूथर की कहानी से चल रहा है, एक सिद्धांत, एक सीखने वाली बात हम्म, स्वतंत्र रूप से करूंगा। एक ऐसी परमेश्वर से जुड़ी आस्था है, क्योंकि यह ना तो मूर्ख है और ना ही ईश्वर को लुभाती है, है? मार्टिन लूथर साफ-साफ स्पष्ट रीति से बताते हैं, है? चाहे घातक महामारी हो, चाहे घातक प्लेग हो, यह एक ऐसा सामान्य जवाब है ज-, जब मसीही प्रेम प्रदर्शित कर रहा, कर सकते हैं। दूसरों के लिए हमारा प्यार भी हमें उनके प्रति <clears throat> अपनी जिम्मेदारी के प्रति सचेत करना चाहिए और ऐसे तरीकों से <clears throat> काम करना चाहिए जिससे दूसरों को कोई खतरा ना हो, दूसरों को कोई खतरा और हानि भी ना हो। सामने की तर्ज पर बाहर होना हम भी सभी के लिए संभव नहीं हो सकता, लेकिन कुछ चीज़ें हैं जो हम कर सकते हैं। और यहाँ तक कि अगर हम उन्हें भोजन प्रदान नहीं कर सकते, यहाँ तक कि हम उन्हें भोजन प्रदान नहीं कर सकते यदि वे बुजुर्ग हैं, अकेले रहते हैं, और इसी तरह हम कम से कम अपने फ़ोन का उपयोग कर सकते हैं और उनसे बात कर सकते हैं और प्रार्थना कर सकते हैं। हमें अपने, हमें अपने बीच गरीबों और कमजोरों को भी याद रखना चाहिए। शुरुआती चर्च में एक बड़े धार्मिक विवाद के दौरान यरूशलेम में, अ, बड़ों, अ, बड़ों में, बड़ों से पौलुस तथा विस-, और भी विशेष थे, जहां पर आप देखेंगे लिखा है <clears throat> गलातियों उसके दो के दस में केवल है ना, अ, कहा गया कि कंगालों की ही सुधि लें और इसी काम के करने का वे मौका ढूंढें और यत्न करें। हम्म?
यदि लॉकडाउन है तो, यदि लॉकडाउन है तो जमाखोरी नहीं कर पाएंगे। यदि संभव है तो हमें बाहर तक पहुंचना चाहिए और उनकी मदद करनी चाहिए। आज का जो लॉकडाउन है पिछले लॉकडाउन से बिल्कुल अलग है। आज का जो लॉकडाउन है, हर व्यक्ति का काम काज चल रहा है, हर व्यक्ति का। पर एक जो चर्च में ऑनलाइन प्रार्थना हो रही है, चर्च की जो इनकम है वो इकोनॉमिक है, वो बिल्कुल बंद है अभी। लो पास्टर किसी के पास नहीं जा सकता अभी, बिल्कुल इकोनॉमी अब लोगों के काम चल रहे हैं, बहुतों के बिजनेस नहीं चल रहे हैं, बहुतों के काम चल रहे हैं, बहुतों के नहीं चल रहे हैं। हमें समझदारी से काम लेना चाहिए, जबकि यह सच है कोविड नाइन्टीन के लिए वो एक बहुत ही उच्च आरोग्य प्राप्ति दर मृत्यु है। आज हम देख रहे हैं कि मृत्यु की दर बढ़ रही है। हमें याद रखना चाहिए कि हम वायरस से बचने में समक्ष हो सकते हैं। कुछ अन्य विशेष रूप से बुजुर्ग जो हमारे संपर्क में आते हैं या नहीं, इसलिए हम सभी को अधिक से अधिक सोशल डिस्टेंसिंग का अभ्यास करना चाहिए, क्योंकि यह एक तरीका था जिससे, जिससे चीन, ताइवान, अन्य देशों का वायरस के प्रसारण से नियंत्रण करने में उनको मदद मिली। आज हमारा देश उस समस्या से जूझ रहा और अभी भी बहुत से लोग नहीं समझ पा रहे हैं। मेरे प्रिय भाई बहनों, समझने की आवश्यकता है। अंत में हमें प्रार्थना करना चाहिए प्राण रक्षा के लिए, सही निर्णय के लिए, उन सभी के लिए, विशेष रूप से ज्ञान के लिए प्रार्थना करें, जो स्वस्थ सेवाओं में उन लोगों के लिए प्रार्थना करें जो दूसरों की देखभाल के लिए अपनी जान जोखिम में डालते हैं, जो संक्रमित हैं उनके लिए प्रार्थना करें, उनके लिए प्रार्थना करें जो इस दौरान अपनों को खो दिया है। अपने दोस्तों और परिवारों के लिए प्रार्थना करें और खुद के लिए प्रार्थना करें, हम वफादार हो सके इसके लिए प्रार्थना करें। हम परमेश्वर के लिए, अपने लिए, अपनी कलीसिया के लिए हम ईमानदार वफादार हो सके और हमारे जीवन के मध्य से उन, उस, उन, उसके नाम की महिमा मिल सके, उसके नाम को महिमा मिले। और उन लोगों के लिए प्रार्थना करें जो यीशु को नहीं जानते हैं। इन अनिश्चित, इन आपदा के समय दौरान वे यीशु मसीह में पश्चाताप और विश्वास में आए, हम्म? विश्वास में आए। हमें प्रार्थना करना चाहिए उनके लिए कि वो ऐसा करने पाए। और आखिरकार यह मेरा दूसरा, हम्म, एस्तेर की किताब में लिखा है चार के चौदह में, क्या फिर क्या मुझे, क्या फिर क्या जाने मुझे ऐसे कठिन समय के लिए राजपद मिल गया हो? या जैसे कि यीशु ने कहा, एक अलग संदर्भ है, हम्म? लूका इक्कीस के तेरह में, पर यह तुम्हारे लिए गवाही देने का अवसर हो। तुम्हारे लिए क्या हो? गवाही देने का एक मौका, एक अवसर है। ध्यान, क्या करना? ध्यान। आज उन सारी बातों के लिए, उन सारी चीजों के लिए प्रभु का धन्यवाद हो। आइए प्रार्थना करें, जो मैंने आज आपके सामने विषय रखे, इन सारे विषयों के लिए प्रार्थना करें, इन सारे विषयों के लिए प्रार्थना करें। भजन संहिता पांच सत्ताईस के पांच में लिखा हुआ है, सत्ताईस के पांच में इस प्रकार से लिखा, देखिए परमेश्वर के वचन में सत्ताईस के पांच में, क्योंकि वह तुझे विपत्ति के दिन अपने मंडप में छिपा ले रखेगा, अपने तंबू के गुप्त स्थान में वह तुझे छिपा लेगा और चट्टान पर चढ़ाएगा। हालेलुया। वो चट्टान पर चढ़ाएगा। यशायाह भविष्यवक्ता किताब 26 अध्याय और उसके 20 और 21 में भी थोड़ा सा आप देखिए निकाल के, यशायाह उसके 26 अध्याय और उसके 20-21 में इस प्रकार से लिखा हुआ है, हे मेरे लोगों आओ अपनी अपनी कोठरी में प्रवेश करके किवाड़ों को बंद करो, थोड़ी देर तक जब तक क्रोध शांत ना हो तब तक अपने को छिपा रखो, क्योंकि देखो यहोवा पृथ्वी के निवासियों को अधर्म का दंड देने के लिए अपने स्थान से चला आता है, और पृथ्वी अपना खून प्रकट करेगी और घात किए हुए और अधिक ना छिपा रखेगी। उस परमेश्वर का धन्यवाद करें। भजन संहिता 91 के 3 में परमेश्वर ही है जो हमको सब प्रकार की विपत्ति से बचाएगा और हमारी रक्षा करेगा। कौन? परमेश्वर। बस परमेश्वर चाहता है कि हम उसके स्थान में, उसके छाए हुए स्थान में बैठे रहें और उसकी, उससे, उससे सहायता मांगें, है ना। वही सब प्रकार के, क्या लिखा हुआ है 91 और उसके 3 में, वह तुझे बहेलिए के जाल से और महामारी से बचाएगा। आमीन। कौन बचाएगा? परमेश्वर। वह चाहेगा, आप किसी चीज से नहीं, मसीह हो मेरे भाई और बहनों, हम्म, महामारी से ना डरें, प्रभु यीशु मसीह आपके साथ है, आपके साथ है। वो इस आंधी में, इस महामारी के दौरान, इस विपत्ति के दौरान, इन कठिन समय के दौरान प्रभु मेरे साथ है, प्रभु आपके साथ है। आमीन, हालेलुया। निरंतर आप प्रार्थना करें, निरंतर हमारे भारत के लिए, देश के लिए प्रार्थना करें कि परमेश्वर हर एक को रोटी, कपड़ा, मकान, मेडिकल आवश्यकताएं उनकी पूरी होने पाए।
यस
हम्म? आइए प्रार्थना करें। सर्वशक्तिमान, दयालु और अनुग्रहकारी जीवित परमेश्वर
धन्यवाद
प्रभु, हम आपकी ओर देखते हैं,
यस
धन्यवाद देते हैं। हे सर्वशक्तिमान परमेश्वर, इन वचनों के लिए आपका धन्यवाद हो। परम प्रधान, तेरे पवित्र नाम का धन्यवाद हो। तू सच्चा और जीवित परमेश्वर है। हाँ प्रभु, इस विपत्ति से, इस महामारी से तू ही बचाने वाला प्रभु है और कोई नहीं मेरे परमेश्वर पिता। हम प्रार्थना करते हैं प्रभु यीशु मसीह के नाम से, प्रभु आप सहायता करें उन तमाम लोगों की, जैसे कि आपका वचन दाऊद इस प्रकार से बताता है, यहोवा परमेश्वर मेरी ज्योति और मेरा उद्धार है, मैं किससे डरूं? यहोवा मेरे जीवन का दृढ़ गढ़ ठहरा है, मैं किसका भय खाऊं? प्रभु जब तू मेरी ओर है, मेरे लोगों की ओर है, तो इस प्रकार की कोई भी जो दुष्ट स्थान की शक्ति या बीमारी किसी को छू नहीं सकेगी, किसी को कोई हानि नहीं करेगी।
यस
प्रभु उनके लिए दुआ करते हैं जो इस महामारी के कारण से इस जगत को छोड़कर जा चुके हैं, जो प्रभु में सो गए हैं और जो प्रभु में ना रहकर सोए हैं।
हाँ पिता। यस पिता।
हे प्रभु, आपसे प्रार्थना करते हैं, उनको, उनके परिवारों को शांति दो प्रभु।
हे प्रभु। यस पिता।
और प्रभु हम प्रार्थना करते हैं जो कोविड में प्रभु, जो कोरोना में संक्रमित है प्रभु जी, प्रभु यीशु के नाम से वो चंगे हो जाएं।
यीशु। आमीन।
वो कोरोना से संक्रमित है, जो, जो पॉजिटिव हैं वो यीशु मसीह के नाम से निगेटिव हो जाए, यीशु नासरी के नाम से वो निगेटिव हो।
हाँ प्रभु। यस यस आमीन।
उनका सारा कोरोना का संक्रमण, सारी महामारी का संक्रमण यीशु ख्रिस्ट के नाम से नष्ट हो जाए।
यस आमीन।
हर एक सर्दी, खांसी, बुखार, ओ दर्द दूर हो जाए यीशु के नाम में।
यस यस
हर एक बॉडी पेन, हर एक सर का दर्द, हर एक फेफड़ों के जो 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 फेफड़ों में वायरस, वो यीशु मसीह के नाम से नष्ट हो जाए।
यस जीसस।
उनके फेफड़े क्लियर हो जाए, उनके लंग्स क्लियर हो जाए यीशु नासरी के नाम से। ओ प्रभु, मैं उनकी आंखों को सुरक्षित करता हूं, उनके फेफड़ों को सुरक्षित करता हूं यीशु नासरी के नाम से। ओ thank you Lord, hallelujah. प्रभु यीशु के नाम से मेरे परमेश्वर, इस महामारी के बीच में प्रभु आप हमारे साथ हैं प्रभु, क्योंकि आप कहते हैं मैं कभी ना छोड़ूँगा और ना कभी त्यागूँगा।
यस पिता।
प्रभु जितने लोग प्रभु जहाँ से भी जिस भी स्थान से इस समय पर प्रभु जो सुन रहे हैं प्रार्थना को प्रभु जी, उनके घरों पर प्रभु, उनके परिवार, उनके जीवनों में प्रभु आपके पवित्र लहू का मैं बाड़ा बांधता हूँ यीशु नासरी के नाम से।
Yes,
ओ सामर्थी और जीवित परमेश्वर, आप हर एक को अपने पंखों की आड़ में ले लीजिए परमेश्वर पिता। ओ thank you Lord Jesus, hallelujah. सामर्थी परमेश्वर, धन्यवाद यीशु। प्रभु आप उन्हें संक्रमित होने से बचाने वाले, महामारी और विपत्ति से बचाने वाले प्रभु, और कोई नहीं। ना तो दिन को धूप से और न रात को चांदनी से यहोवा के लोगों को कोई पीड़ा नहीं होगी, हानि नहीं होगी, कोई महामारी छुएगी नहीं उन्हें। ओ thank you Jesus, hallelujah. ओ महान परमेश्वर, हमारे देश के लिए दुआ करते हैं प्रभु जी, इस देश में प्रभु जी अलग अलग जगहों में, अलग अलग राज्य में पिता परमेश्वर पिता, इस समय पर महामारी मृत्यु ओ प्रभु पैर पसार रही है। प्रभु हम प्रार्थना करते हैं प्रभु जी कि वो नए हॉस्पिटल्स और डॉक्टर्स व्यवस्थाएँ प्रभु जी सारी चीजों के प्रबंध होने पाए मेरे परमेश्वर पिता। ओ भारत देश मेरे परमेश्वर पिता इस महामारी को हराने पाए मेरे परमेश्वर पिता।
yes, Jesus.
ओ यीशु के नाम से प्रभु जी तेरी एक बड़ी बेदारी आने पाए प्रभु जी, लोग मेरे परमेश्वर पिता तेरे पास आने पाए, लोग पश्चाताप करने पाए, लोग मन फिराने पाए पिता परमेश्वर पिता।
Yes, Jesus. Yes, Amen. Yes, हाँ पिता, हाँ
यीशु आपके नाम को जाने बिना प्रभु बहुत सी आत्माएँ मर रही है प्रभु।
यस पिता।
ओ प्रभु इस बेदारी के लिए हम प्रार्थना करते हैं, ओ ये रिवाइवल के लिए प्रार्थना करते हैं कि लोग मन फिराए प्रभु जी। बहुत सी आत्माएँ पाप में नाश हो रही है प्रभु जी। ओ जीसस हालेलुया। प्रभु आपकी बेदारी को मांगते हैं, ओ रिवाइवल को मांगते हैं मेरे परमेश्वर पिता।
यस
ओ मन फिराने पाए लोग प्रभु इस देश में मेरे परमेश्वर।
पिता।
ओ वो आपके नाम को बिना जाने मर रहे हैं, वो नरक में जा रहे हैं प्रभु।
हाँ
ओ प्रभु हम प्रार्थना करते हैं कि आप उन्हें उस नरक की आग से प्रभु आप बचाने वाले प्रभु हैं, और कोई नहीं है सामर्थ्य प्रभु।
यस जीसस।
धन्यवाद यीशु, धन्यवाद यीशु। महान परमेश्वर आप सहायता करें और मदद करें मेरे परमेश्वर पिता।
यस जीसस।
ओ प्रभु जिनके गर्भ गिरते हैं प्रभु जी, ओ जिनका कच्चा फल गिरता है प्रभु जी, यीशु के नाम से उनके गर्भ ठहरे मेरे परमेश्वर पिता।
हाँ हाँ प्रभु। यस आमीन।
ओ यस हालेलुया। महान परमेश्वर जिनके ये मेडिसिन चल रही है प्रभु, ओ प्रभु वो सक्सेस हो परमेश्वर पिता।
यस
ओ जीसस हालेलुया, उनकी उनको सफलता मिले मेरे परमेश्वर पिता।
यस जीसस।
ओ यस हालेलुया। प्रभु यीशु के नाम से प्रार्थना करते पिता। ओ प्रभु आप ही सहायता करने वाले ओ प्रभु हैं और कोई नहीं जीवित परमेश्वर पिता। ओ प्रभु अपनी दया को, अपने अनुग्रह, अपनी करुणा को हर एक पर प्रकट करे प्रभु जी।
यस जीसस।
हमारे भारत देश से महामारी चली जाए यीशु ख्रिस्ट के नाम से, यीशु ख्रिस्ट के नाम से हमारे भारत देश की जनता को प्रभु जी बचा लीजिए प्रभु जी।
आमीन। के नाम
ओ प्रभु इस विश्व से महामारी जाए प्रभु।
हर एक को प्रभु आप विश्वास में, प्रार्थना में, वचन में परिपक्व कीजिए परमेश्वर पिता, कि इस विश्व इस कठिन और परीक्षा की घड़ी में मेरे परमेश्वर पिता वो विश्वास से ना भटकने पाए प्रभु, वो प्रार्थना में बने रहे प्रभु और आपके पवित्र नाम की महिमा करते रहें।
Yes, Jesus. Yes, Jesus.
ओ जीवित और सामर्थ्य परमेश्वर पिता, आपका धन्यवाद करते हैं। जीवित परमेश्वर, ओ thank you Jesus, hallelujah. प्रभु आप हमारी प्रार्थनाओं को सुनने वाले प्रभु, ओ पिता जिनको डर है पिता परमेश्वर पिता, प्रभु आपने डर का नहीं, भय का नहीं, वरन सामर्थ का आत्मा दिया, उनका डर यीशु मसीह के नाम से दूर हो जाए, ओ वो डर का आत्मा दूर हो जाए।
Yes, Jesus. Amen.
ओ प्रभु जिन्हें रातों को डर लगता है प्रभु यीशु के नाम से, ओ वो रात में जो स्वप्न या डराने वाली आत्मा उनके घर उनके मन में है, वो यीशु के नाम में दूर हो जाए।
Amen.
उस आत्मा को आज्ञा देते हैं यीशु के नाम से। प्रभु आपके दूत सर्वदा सहायता करने वाले, रक्षा करने वाले प्रभु, ओ हालेलुया, ओ जीसस हालेलुया।
Hallelujah.
प्रभु आपके दूतों को परमेश्वर आज्ञा दीजिए, ओ प्रभु आपके दूतों को आज्ञा दीजिए सामर्थ्य परमेश्वर पिता, ओ thank you Jesus hallelujah. हर एक परिवार को प्रभु जी यीशु के नाम से मैं आशीष देता हूँ। जितने लोग प्रभु मेरे साथ ऑनलाइन में है प्रभु जी, उन्हें मैं आशीष देता हूँ कि उन सबका भला हो और कल्याण हो, उन सब पर प्रभु आपकी आशीष हो मेरे परमेश्वर पिता। ओ प्रभु उनके अन्न पर, उनके जल पर आशीष हो, ओ प्रभु उनके शरीर पर मेरे परमेश्वर पिता तेरी छाप हो प्रभु परमेश्वर पिता, तेरी लहू की छाप हो।
Yes, Jesus. Oh,
Thank you Jesus. जीवित परमेश्वर इस मध्यस्थता की प्रार्थना के द्वारा, हाँ प्रभु ये महामारी खत्म हो, बीमार चंगे हो, दुष्टात्माएं जाए प्रभु यीशु के नाम से पिता, लंगड़े देखे अंधे, ओ प्रभु परमेश्वर पिता, ओ प्रभु परमेश्वर पिता यीशु के नाम से प्रभु जी अद्भुत चमत्कार हो परमेश्वर पिता, लंगड़े चले मेरे परमेश्वर पिता, और जो, जो अंधे हैं मेरे परमेश्वर पिता वो देखने पाए प्रभु।
Amen. Yes, Jesus.
इस देश के जो लोग मसीह है प्रभु, जिनका आत्मिक अंधापन, आत्मिक लंगड़ापन, आत्मिक बहरापन हो गया है, वो लंगड़ापन उनके जीवन से, वो अंधापन दूर हो जाए। और ये सुनकर परमेश्वर पिता सही मार्ग दर्शन में नहीं चल पाते प्रभु जी, फिर भी पिता आपसे दुआ करते हैं, ओ प्रभु आप उन्हें सही शिक्षाओं में, सही दर्शन में, सही वचन में लेकर आइए प्रभु जी। जो झूठी शिक्षाएं चल रही प्रभु जी, वो झूठी शिक्षाओं से, झूठी वाणियों से आप उन्हें बचाइए मेरे परमेश्वर पिता। ओ प्रभु आपके लोगों को आप ही बचा सकते हैं, आपके लोगों की रक्षा आप ही कर सकते हैं। जीवित परमेश्वर आपका धन्यवाद करते हैं। आज की रात जब प्रभु आपके लोग सोते हैं, मीठी नींद दीजिए और स्वप्न के द्वारा सबसे बातचीत कीजिए। धन्यवाद पिता, आपने हमारी प्रार्थना को सुना है प्रभु, इसके लिए आपको धन्यवाद करते हैं। धन्यवाद के साथ इस प्रार्थना को हम प्रभु यीशु ख्रिस्ट के नाम से मांगते हैं। सुनिए और पिता कबूल कीजिए। आमीन, आमीन, आमीन। Jesus, hallelujah.
मेरे प्रियो प्रभु आप सबको आशीष दें और आप सबकी प्रभु रक्षा करें। आप सब लगातार प्रार्थना करते रहें। बस डरें परमेश्वर से और वचनों पर ध्यान दें, क्योंकि परमेश्वर ही है जो हमें सब प्रकार की विपत्ति से, मरी से बचाने वाला और कोई नहीं।
सबको जय मसीह की फेस लॉर्ड बाबू आपको आशीष दे, आपके परिवार को भी। सबको जय मसीह की फेस लॉर्ड।